हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to create a navbar in React version 19। जी हाँ गाइस, सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि आज हम क्या क्रिएट करने वाले हैं। तो ये जो, अ, वेबसाइट, ये जो यूजर इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है, इसे आज हम क्रिएट करने वाले हैं। एंड अगर आप सोच रहे हो कि ये navbar क्या होता है, I know आपको मालूम है navbar क्या होता है, बट स्टिल मैं बता दूं, ये जो पर्टिकुलर पार्ट आपको ये रेड बॉक्स के अंदर दिखाई दे रहा है, ये आपका एक navbar कहलाता है। और एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं तो here also we have this complete, ये आपका एक navbar, चाहो तो आप इसको मेनू भी कह सकते हो, ठीक है। अब इसको क्रिएट करना तो ईजी है, नो प्रॉब्लम, लाइक ये हम बहुत इजीली क्रिएट कर सकते हैं। एंड अगर आपने H T M L C S S देखा है या अगर आपको आता है तो आप कर लोगे। लेकिन मेन कब है, मेन तो तब है ना कि लाइक जब आप इसको रेस्पॉन्सिव बनाओ। ये देखो, ये देखा गाइस, ये देखो, आ, या I hope आपको दिख रहा होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये इस तरीके से आपको इसको रेस्पॉन्सिव बनाना है। एंड जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपका ड्रॉप डाउन इस तरीके से आपको दिखना चाहिए। I know इसको हम और बेटर कर सकते हैं, बट मेरे लिए मेन था ये दिखाना कि कम से कम कोड में ये जो फंक्शनैलिटी है navbar वाली हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं यूजिंग React, वो मुझे आज आपको इस वीडियो में दिखाना है। क्योंकि अभी तक हम बहुत कुछ देख चुके हैं। हमने कल, कल के दिन एक प्रोजेक्ट बनाया था एकोडियन, then हमने कंप्लीट कर्ड ऑपरेशन किया with the help of React and then Axios, वो भी एच टी टी पी मेथड के साथ। ऑलमोस्ट नाइन्टी सिक्स्थ वीडियो है, पूरा लाइक React का वर्जन 19 के साथ हम काम कर रहे हैं, जो अभी तक आया भी नहीं है, लाइक, स्टिल वो रिलीज कैंडिडेट स्टे-, स्टेज पे। तो गाइस इस प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिए, मैं लिख के देता हूँ, इससे बेटर आपको कहीं नहीं मिलेगा। एंड बहुत जल्द, अब बहुत जल्द हमारा मेगा प्रोजेक्ट आने वाला है React का, बस आपको थोड़ा सा प्रिपेयर कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ऑलराइट, सो आई होप आपको पता चल गया होगा कि हम इसको कैसे क्रिएट, I mean आज इस वीडियो में हम क्या क्रिएट करने वाले हैं एंड कम से कम कोड में कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो मैं आज आपको बताऊंगा। एंड एक और बेस्ट पार्ट, आज मैं कंप्लीट इसका, uh, J S X basically React का part and C S S complete मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि मैंने नोटिस की कि आप में से बहुतों को अगर सी एस एस ना बताओ तो आइडिया नहीं आता है। एंड आज इसमें पूरा खेल सी एस एस का ही है by the way. Alright guys, तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले गाइस एक खुशी की खबर है कि इसका Source Code बिल्कुल फ्री है। एंड बता चुका हूँ कि कंप्लीट सी एस एस भी मैं आज आपको line by line step by step बताऊंगा। एंड साथ ही साथ if you want to support my work then guys मेरे एंटायर, uh, 7 ईयर्स में मैंने अभी तक जितने भी प्रोजेक्ट एंड ऑल सब कुछ जितने भी लैंग्वेजेस में बनाए हैं पूरा विथ नोट्स सब कुछ मैंने सेल पे रखा है सिर्फ और सिर्फ 249 रुपीज़ में। यार आपको एक सबवे में एक बर्गर ना मिले या मैकडी में कुछ खाने को ना मिले, बट 249 रुपीज़ में मेरे एंटायर यूट्यूब करियर का प्रोजेक्ट जो जिसका वर्थ I guess लाखों में होगा, बट मैं सिर्फ 249 में दे रहा हूँ ताकि कुछ सपोर्ट हो जाए एंड उसके बदले आपकी भी कुछ हेल्प हो जाए, आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा। तो इसको आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। एंड, uh, अगर आप और सपोर्ट करना चाहते हो तो you can join my channel also, right. Alright, so बातें बहुत हो गई है, let's Open of VS Code editor, आप देख सकते हो एकदम स्क्रैच से मैं करूंगा एंड थोड़ा सा समय लग सकता है, तो प्लीज़ अपना जो पेशेंस है बनाए रखिएगा, एल्स आप स्किप स्किप या इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हो, ठीक है। सो देख लीजिएगा इस सिंपल सबसे पहले क्या करते हैं, एक बार देख लूँ कुछ है यहाँ पे, नहीं कुछ भी नहीं है, ठीक है। So N P M create Vite at the rate latest, ठीक है। सबसे पहले हम वीट के थ्रू करें, दैट्स वाई प्रोजेक्ट का नाम मैं दे देता हूँ रिएक्ट अंडरस्कोर नेव, ठीक है, बार, ठीक है, perfect. Let's go with React, let's go with JavaScript and this is done. So इसने बोला पहले C D React navbar के अंदर जाओ एंड, uh, दिखाई देता हूँ मैं आपको यहाँ पे, आप देख सकते हो सी डी navbar के अंदर जाओ, एन पी एम इंस्टॉल करो एंड प्रोजेक्ट को रन करो, ठीक है। तो सी डी navbar के अंदर गया, let's go with N P M install and जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है let me tell you one thing कि यहाँ पे ये जो आइकन आपको दिखाई देता है जब हम मोबाइल वर्जन में होते हैं तो ये मैंने रिएक्ट आइकन्स के थ्रू गेट की हुई है, ठीक है। एंड इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सिंपली यहाँ पे जाना है एंड ये हमें गेट करना है, लेकिन उससे पहले इसको आपको इंस्टॉल भी करना पड़ता है। रिएक्ट आइकन्स एन पी एम कुछ लिख सकते हो, तो इस तरीके से आपको आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत clearly this is the code we need to again type, you know, तो टाइप की नीड नहीं, जस्ट कॉपी एंड, uh, आप देख सकते हो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुका है, इसको भी मैं अब यहाँ पे इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। सो लाइक, uh, हमने हमारा रिएक्ट इंस्टॉल हो गया, रिएक्ट का आइकन्स इंस्टॉल हो गया है। अगेन इसको क्लियर कर रहा हूँ, N P M run and then dev, ठीक है। तो ये मेरा काम हो गया। तो गाइस अगर इस, इतने में भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रहा है देन प्लीज़ हमारा ये जो प्लेलिस्ट है इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड स्पेशली ये सेकंड वीडियो जहाँ मैंने आपको ये बताया कि अभी अगर आप इंस्टॉल करते हो तो वर्जन 18 ही मिलेगा आपको, बट अगर उसको वर्जन 19 में कन्वर्ट करना हो तो क्या करना है उसके लिए मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप फ्यूचर में देख रहे हो तो ऑलरेडी वर्जन 19 है तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाला। All right, oh my god. So source पे चलते हैं, ऐप डॉट सी एस एस, इसको ऑटो में कंप्लीट करूंगा। Index dot C S S, by the way index dot C S S वाला जो मेरे पास है उसका कोड मेरे पास ऑलरेडी है। एंड ये जो कोड है इसको आपसे लेना देना ही नहीं है, ना मुझे लेना देना। ये मैंने इसलिए रखा है क्योंकि बहुत सभी जनों को मैंने देखा है कि जब वो वीडियो अपलोड करते हैं रिगार्डिंग navbar, वो कभी भी हीरो सेक्शन नहीं बनाते। हीरो सेक्शन मतलब ये वाला पर्टिकुलर सेक्शन, राइट, वो ये नहीं बनाते। तो अब उसमें होगा ये कि जब हम अगर ये हीरो सेक्शन ना बनाए एंड जब हम इस तरीके से मोबाइल वर्जन में जाते हैं, अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ ना तो ये जो मेरा mobile I mean hero section जो है, मेरा इमेज, वो नीचे धकेल देता है। तो मैंने जानबूझ के यहाँ पे इस बार हीरो सेक्शन रखा है ताकि मैं आपको ये दिखाऊं कि जो अभी हम बना रहे हैं एकदम सही है ये, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इसको प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। देखो ना, लाइक सब अपनी जगह एज इट इज ही है, ये देखो। वरना बहुत बार क्या होता है कि ये जो पार्ट है वो जब ऊपर से आता है तो वो धकेल देता है उसको, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। दैट्स वाई मैंने ये रखा है ताकि आपको फील आए कि हम एक एक्चुअल वेबसाइट में इस तरीके से हम एक navbar क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो, अ, पार्ट है हीरो सेक्शन उसके लिए है ये, ठीक है। तो हमें उससे लेना देना ही नहीं है, राइट। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड सबसे पहले let's go with our source.
लेकिन उससे भी पहले ऐप डॉट जे एस एक्स पे चलते हैं एक बार, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा आप लोगों के लिए जूम कर देता हूँ, इसको यहाँ से मैं हटा देता हूँ। So const we have our app, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं, let's go with return H one, hello navbar, ठीक है। सो नाउ गाइस हमें इसको export default and we have our app. ये करना ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि मेन डॉट अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो बाय डिफ़ॉल्ट ऐप यहाँ पे हम ऑलरेडी गेट कर चुके हैं and without curly braces, so that's why हमें उसको डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है। सो ये मेरा काम हो गया एंड आई गेस ये ऑलरेडी मेरा रन कर रहा हूँ फाइव वन सेवन फोर। तो मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ ओवर here इस जगह पे फाइव वन सेवन फोर, तो हेलो navbar आपको कुछ अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है। चलो ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं एंड मैं आपको इसका, अ, थोड़ा सा, अ, गाइड करना चाहूँगा क्या हो रहा है। So this is our complete one header, ये आपका एक हेडर है, राइट। उसके अंदर अगर आप देखोगे तो इतना सा जो एक पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पार्ट है ये आपका एक कंटेनर है। क्या आपका एक कंटेनर है। उसके अंदर भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये एक अलग सा डीव है एंड ये एक अलग सा डीव है। सो कहीं ना कहीं एक हेडर मुझे लग रहा है, एक कंटेनर मुझे लग रहा है एंड ये जो दो पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं उनको एक को लेफ्ट एक को राइट भेजने के लिए भी हमें कुछ ना कुछ लग रहा है। सो बेसिकली तीन पेरेंट्स हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड then उसके बाद तो ये एक लोगो एंड इसका अपना खुद का एक यू एल एल आई नैप कुछ भी आप कह लीजिए। तो ये कुछ इस तरीके से काम कर रहा है। एटलीस्ट ये हम जल्दी से क्रिएट कर लेते हैं। सो हम क्या करेंगे, वो navbar मुझे चाहिए होगा, तो इस तरीके से मैं React फ्रैगमेंट रखता हूँ यहाँ पे and let's go with our navbar, ठीक है। अभी तक मैंने navbar बनाया नहीं है, सो मैं सोर्स पे चलूँगा, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा कंपोनेंट्स। उसके अंदर चलूँगा N A V navbar dot J S X and उसी के अंदर मैं चलूँगा एंड मैं एक और न्यू फाइल क्रिएट करूँगा and that is my hero section, क्योंकि वो जो सेकंड वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है वो आपका हीरो सेक्शन है। And by the way I have my hero section code already with me, तो उसको मैं कॉपी पेस्ट कर दे रहा हूँ। आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना क्योंकि इससे हमें लेना देना ही नहीं, आज का हमारा काम नहीं है इससे कुछ भी। तो मैं ऐप पे चलूँगा। So, uh, we have a hero section, all right, आ नहीं रहे। <laughs> सो फिर से एक बार मैं चलना चाहूँगा, यहाँ पे एक्सपोर्ट किया हुआ है मैंने पहले से ही, no problem. So hero section close कर रहा हूँ, control and then space and इसको मैंने कर ली ऊपर से इंपोर्ट, ठीक है। अब हमें navbar पे चलना पड़ेगा क्योंकि navbar तो हमें पूरा देखना है, ए टू जेड बिल्कुल स्क्रैच से देखना है, ठीक है। सो कॉन्स्ट, उससे पहले आप इसको कर दो एक्सपोर्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, so we have a navbar and yeah this is it. So we have a return H one navbar कर देता हूँ मैं, एंड यह ख़त्म। ऐप पे आना है, इसको control and then space and इसको भी इंपोर्ट कर लेना है। सो, हमारा जो ऐप डॉट जेएसएक्स वाला पार्ट है इट्स डन, ये फाइनल कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब इसको भी आप यहाँ से हटा दो। फिर ऐप डॉट जेएसएक्स हमें चाहिए, इसकी मुझे कोई नीड नहीं, इसको भी मैंने हटा दी, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ and this is what we are getting currently right now. So ये कुछ आपको इस तरीके से हंड्रेड परसेंट में दिखाई दे रहा है। तो ये जो है उसको आप मुझे ये बनाना है pure React and then C S S की मदद से, ठीक है। And guys, if you want me to make the same using Tailwind CSS also, let me know in the comment section. And इस वीडियो में हम लाइक टारगेट रखते हैं सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स। अरे यार एक थाउजेंड लाइक्स की तो बात है, अगर आप देख रहे हो तो लाइक कर दो, है ना, बहुत मज़ा आने वाला है। ऑलराइट, तो देख लीजिए, पहले हम ये डिज़ाइन बना लेते हैं, ठीक है। सो मैं navbar पे आता हूँ, अब इसको मैं हटाता हूँ। So let's go with first our header. Then मैंने आपसे कहा था we need one main container. So for some reason ये मुझे सजेशन नहीं दे रहा, but it's fine. So we have a container. Then हमें याद है एक को लेफ्ट एक को राइट भेजना है। तो अब यहाँ पे अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है, should I go with grid और should I go with flex? And अगर आप सोच रहे हो भगवान ये क्या है grid and then flex box, तो मैं हाईली रिकमेंड करना चाहूँगा प्लीज़ आप मेरा ये जो वर्ल्ड बेस्ट आप देख सकते हो, एच टी एम एल है, सी एस एस है, जावास्क्रिप्ट है, लेकिन फिलहाल अभी के लिए ये जो आपका सी एस एस वाला जो पार्ट है इसमें ज़रूर चेकआउट कीजिए। पूरा एनिमेशन के साथ मैंने आपको ग्रिड एंड फ्लेक्स बॉक्स समझाया हुआ है, इससे बेटर आपको कहीं नहीं मिलेगा, मैं लिख के देता हूँ, आप एक बार देख के तो देखो, फिर आपको पता चलेगा, ठीक है। सो यहाँ पे मैं चलूँगा, so I will go with grid and here let's go with navbar and then grid, ठीक है। ऑलराइट, ये मेरा काम हो गया। अब इसके अंदर मैं एक डिव ले रहा हूँ। बेसिकली ये डिव क्यों ले रहा हूँ बोलने से क्लास नेम मेरे लोगों के लिए, ठीक है। एंड लोगो आप चाहो तो कुछ भी यूज़ करो, बट फिलहाल अभी के लिए मैं जस्ट अपना ही नाम <laughs> रख देता हूँ। सो इट्स अ थापा, ठीक है, Thapa Technical. ऑलराइट, ठीक, इसी के नीचे मैं चलता हूँ, एक और डिव मैं लूँगा ना दिस टाइम। अच्छा, मुझे डिव की भी नीड नहीं है क्योंकि मैं इस ग्रिड की मदद से एक को लेफ्ट एक को राइट कर दूंगा। एंड जो मेरा सेकंड वाला होगा मैं डिव के बदले मैं डायरेक्टली नैब ले रहा हूँ, ठीक है। मैंने क्या ली, डायरेक्टली नैब ली। इसके अंदर we have a U L इस एंड देन उसके अंदर we have L I into I guess it's a four. तो मैंने इस तरीके से इसको चार कर लिया, ठीक है। हम इसके अंदर भी हमें एक और एंकर टैग लगेगा एंड यहाँ पे ये एज इट इज़ लिख के हमें छोड़ देना है, ठीक है। तो कुछ इतना हो गया। So let's go over here and let's go with our home. यहाँ पे हम चलते हैं, let's go with our about. And by, by the way guys, आप इसको ना मैप मेथड चला के भी लूप में वाला भी सिस्टम कर सकते हो, it's totally up to you, but मेरे को बस वो फंक्शनैलिटी दिखाना है सिंपल सा। देन वो अगर एक बार हो जाता तो फिर आप इसको आपकी मर्जी जैसे आपको करना आप इसको कर सकते हो, जैसा लुक आपको देना आप दे सकते हो, ठीक है।
अब मेरे पास एक लिंक है यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। And if you want to contact then guys मेरे पास ये लिंक है, देखो मैंने एच रेप पे मेरे इंस्टाग्राम Thapa Technical का कर दिया एंड ये मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, बट यस इतना मेरा पार्ट हो गया, ठीक है। सो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ ओवर here तो कुछ वो आपको इस ऐसा दिखाई दे रहा है, दिखना ऐसा चाहिए बट फिलहाल आपको कुछ वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, राइट। तो इसको मुझे अब सेट करना है। देखो मैं एक काम करता हूँ, then we have this option, editor option में दो कॉलम कर देता हूँ एंड साथ ही साथ let's go with zen mode, right. तो थोड़ा सा ये क्लीन एंड लुक हमें दिखाई देगा, अपीयरेंस में जेन मोड कर देते हैं, ठीक है, alright. So this side we have our code and this side अब मैं हमारा क्या करने वाला हूँ, ऐप डॉट सी एस एस को पुट करने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो गाइस ऑलवेज मेक श्योर, ये मैं अपने आ, बहुत बार मैं बता चुका हूँ अपने सी एस एस वाले वीडियो में, जो जब हम फाइनल प्रोजेक्ट बना रहे थे, आ, इस वाले में, इस वाले में don't worry, don't worry, final project में मैंने पूरा स्टेप बताया कि हम क्या करते हैं एंड क्यों करते हैं, ठीक है। So let's go with margin. If you want guys आप इसको स्किप कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, बट मैं चाहता हूँ पूरा ए टू जेड आज मैं आपको बताऊँ कि जब मैं बनाता हूँ तो कैसे बनाता हूँ। Box sizing it will be your border box, ठीक है। और ये मेरा काम हो गया। तो ये कुछ मेरे डिफॉल्ट्स है जो ना मैं ऑलवेज लिखता ही लिखता हूँ। Then we have this H T M L, font का साइज 62.5, ठीक है। एंड मैं ऑलवेज एक फॉन्ट फैमिली यूज़ करता हूँ जिसका नाम है अर्बनिस्ट, ठीक है। सो इट्स अर्बनिस्ट। तो अभी तक ऐसा कोई आ, बड़ी बात नहीं थी यहाँ पे। आ, मैं paragraph L I anchor tag and then button जो है हमारे सबको सेलेक्ट कर रहा हूँ। एंड फॉन्ट का जो साइज है सबका मैं ना फिलहाल के लिए तो मैं कॉमन रख देता हूँ, ऐसा कुछ नहीं, जब मुझे लगेगा तो तब मैं हटा दूंगा। थोड़ा सा लेटर स्पेसिंग मुझे मालूम है उस चिपक के आता, तो इसलिए मैं थोड़ा सा वन रैम का दे रहा हूँ। एंड या आई गेस इतना कर दिया तो इनफ हो जाएगा। सो अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो जस्ट इतना करने से कुछ चेंज हुआ नहीं है। उसके पीछे का रीज़न ये है कि आपको यहाँ पे ऐप डॉट जे एस एक्स पे जाना पड़ेगा एंड ओवर हियर आपको गाइस उसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। And dot forward slash we have our app dot C S S, ठीक है। तो ये मैंने जब इंपोर्ट की तो ये वाला वहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। एंड बूम गाइस, सी आपने देखा ऑटोमेटिक जस्ट उतना लिखने से भी मेरा ये जो कोड है तो कुछ अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बहुत प्यारा। अब कहीं पे भी एक्स्ट्रा स्पेस पैडिंग कुछ नहीं है, अब बस मुझे इसको वन बाय वन टैकल करना है, ठीक है। सो आ, मैं वापस यहाँ चलता हूँ, ये पार्ट को थोड़ा सा ऐसे रख, ठीक है। तो सबसे पहले लेट्स टारगेट आवर हेडर, ठीक है। So let's go with our header and header को सबसे पहले मैं क्या करूँगा, हाइट दूंगा टेन रैम, ठीक है। ऑलराइट, अगर इतना भी मैं करता हूँ तो गाइस कुछ इतना पता नहीं चलेगा, बट यस द मोमेंट मैं बॉक्स शैडो एंड देन अगर मैं बैकग्राउंड कलर ऐड कर देता हूँ तो आपको थोड़ा बहुत याद आ जाएगा। ओके सो नाउ ये इसका लुक कुछ ऐसा आ गया, आप देख सकते हो कि मुझे बॉर्डर आ गया, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड लगे हाथ मैं एक काम करता हूँ, इसका मेक श्योर करता हूँ कि विड्थ ऑलवेज हंड्रेड परसेंट ही इसका रहे, ठीक है। या आ, मेरा हेडर का काम कंप्लीट। नाउ मेरा कंटेनर का काम क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप कभी भी नोटिस करना, कोई भी वेबसाइट अगर आप देखते हो, इवन मेरा अगर ये वाला वेबसाइट भी अगर आप देखोगे, ठीक है, सो एक चीज़ आप नोटिस करो कि यहाँ पे हमने एक पैटर्न फॉलो किया है जहाँ पे ये देख रहे हो, ये इतना ही है, ये आई I mean mean, ये देखो ना एक लाइन है यहाँ पे, अगर मैं आपको बताऊँ, so we have one line इस तरीके से एक लाइन एंड जिसको हम फॉलो कर रहे हैं, एंड ये पूरा खाली है, ये पूरा खाली है। इवन अगर मैं आपको बताऊँ over here also we have a line and ये पूरा खाली है, ठीक है। तो ये कंटेनर के अंदर ये है, बाकी वो हमने खाली रखा हुआ है, सो दैट्स वाई ये कंटेनर, ठीक है। आप देखोगे ये बहुत सारे लोग इस तरीके से यूज़ करते हैं, मैक्सिमम विड्थ रखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप इतना यूज़ करो। One thirty two rem basically one three two zero pixel रख रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। अब अगर इतना भी मैं कर देता हूँ एंड इतना मैं रखता हूँ तो अभी कुछ पता नहीं चल रहा है बाय द वे आपको, बट हाँ द मोमेंट अगर मैं मार्जिन एंड देन ऑटो कर दूंगा तब ऑटोमेटिक सब सेट हो जाएंगे। देखो सी, अब आप देख सकते हो कि कहीं ना कहीं ये वाली फीलिंग यहाँ पे हमें आने लगी है, राइट। इतना तो आपका हो गया। अब मुझे इनको बेसिकली जो मेरे नेब बार है, एक को लेफ्ट दूसरे को राइट करना है। कैसे करेंगे देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप फ्लेक्स के थ्रू भी कर सकते हो, ग्रिड के थ्रू भी कर सकते हो, बट मैंने क्या सोचा, मैंने ऑलरेडी ग्रिड ली हुई है, तो मैं क्या करूँगा कि ये जो मेरा पार्ट है, राइट, दिस इज माई, कुछ इतना मेरा ये कंटेनर है। कंटेनर में मैं क्या करने जा रहा हूँ कि ये जो मेरा पोर्शन है ना, इसको मैं कुछ तो भी इतना लूँगा, मतलब पॉइंट फाइव का मैं पार्ट देने वाला हूँ। ग्रिड में वी हैव टेम्पलेट का हम one F R two F R करते हैं ना, तो पॉइंट फाइव इसको दूंगा। एंड रही बात बाकी ये जो है इतना, ये ये आपका ऑलमोस्ट इसका डबल, इसको मैं वन एफ आर कर दूंगा, वन एफ आर, ठीक है। सो ये एक को लेफ्ट दूसरे को राइट कर देगा, राइट। सो वही मैं करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मुझे डिस्प्ले ग्रिड करना पड़ेगा, वो वही हो डिस्प्ले ग्रिड, ठीक है। इसका काम खत्म, बस इसका काम इतना ही था। Now we have this navbar grid, so navbar grid पे मैं चलता हूँ, या इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता आप आप लोगों के लिए। So it's a grid template columns repeat. मुझे आ, चलो एक काम करता हूँ, रिपीट की फिलहाल यहाँ पे कोई मुझे नीड नहीं, क्योंकि हमारे पास सिर्फ दो ही कॉलम है, तो एक को पॉइंट फाइव एफ आर, दूसरे को one F R. This is it. The moment अगर इतना मैं करता हूँ तो ये ऑटोमेटिक ये अपने लाइन में आ जाएंगे एंड कुछ वो आपको अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है। सी ये मेरे लिए कितना ईजी हो गया, यहाँ पे आ गया एंड ये यहाँ पे आ गया। अब इन दोनों को मुझे एकदम वर्टिकली सेंटर में रखना है, तो उसके लिए बहुत ईजी है। सो यहीं पर ही मैं चलूँगा। So we have align item center. The moment ये करता हूँ मेरा काम हो गया। सी ये ऑटोमेटिक, पहले हम लाइन हाइट लिखते थे बट अब कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। ये फ्लेक्स में भी सेम यही काम करता, राइट। सो अब We have a nav, nav के अंदर we have this L U L, ठीक है। इसको मुझे कुछ ऐसा बनाना है। सबसे पहले तो क्यों ना इसको मैं एक लाइन कर दूं। तो अगर उसको मुझे एक लाइन में करना है देन गाइस सिंपल है, just go with the display flex. The moment ये कर दोगे ये, ये एक लाइन में हो गया, राइट। सो आप देख सकते हो कि ये एक लाइन में हो गया, राइट। अब उसको मुझे कोने में भेजना है। कोने में भेजने के लिए so we have a justify content and flex end. ये द मोमेंट करते हो कोने में भी चला गया। एंड एक चीज़ हम देख पा रहे हैं कि भाई ये जो मेरा अलाइन आइटम होना चाहिए था वो नहीं हो रहा है। एक काम करते हैं, क्यों नहीं हो रहा है, let's check it out, right. So इसको बी जी सी आप बैकग्राउंड कलर में फिलहाल के लिए येलो देना चाहूँगा, जिससे मुझे ये आइडिया आएगा कि क्या हो रहा है। ओके, सो कुछ वो ऐसा हो रहा है यहाँ पे, कुछ तो भी वो इस तरीके से हो रहा है। तो हम एक काम करते हैं कि हमारा जो कंटेनर है उसको भी मैं हाइट दे देता हूँ टेन एंड देन रैम, इस तरीके से मैं दे रहा हूँ। एंड साथ ही साथ ये जो हाइट है सिर्फ मैं इसको भी दे देता हूँ, क्योंकि मैंने अलाइन आइटम सेंटर कर रखा है, लेकिन हाइट ही अगर उसके पास नहीं है, राइट, तो अब इसका भी हाइट टेन रैम होगा एंड टेन रैम के सेंटर में मुझे चाहिए। सो बूम गाइस, सी मेरा काम हो गया वापस से, राइट। आप देख रहे हो ना सीएसएस के थ्रू कितना ईजी हो जाता है इसको करने का। ऑलराइट, अब यहाँ पे ये जो है एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं, तो चलो वो चिपकाने को हटाते हैं हम। भाई इतना मत चिपको, गैप देंगे हम, प्रॉपर्टी बाय डिफॉल्ट मिलती है थ्री पॉइंट टू रैम। तो मोमेंट ही लिखूंगा, चिपकना बंद हो गया इनका। अब मुझे एंड मुझे क्या आप भी पढ़ पा रहे हो यहाँ पे हमने क्या लिखा, राइट। सो वो मुझे आ, उनका आ, जो डॉट है ना, डॉट नहीं चाहिए। यहाँ चलेंगे L I, we have list style and then none, see वो भी चला गया, बहुत अच्छी बात, ठीक है। एंड uh, मैं एक चीज़ ये नोटिस कर पा रहा हूँ कि यहाँ पे हमारा ये जो फॉन्ट फैमिली है, या परफेक्ट से गड़बड़ हो रखा था यहाँ पे कि एक साइड तो ये अपर डबल कोट है बट दूसरे साइड नहीं था, तो मैं उसको यहाँ पे भी कर देता हूँ। अब ये करूँगा तो सी अब ये बराबर हो गया। अब नाउ हमारा जो लुक है वो ऑलमोस्ट आ गया है, लुक तो ऑलमोस्ट आ गया है, राइट, लुक ऑलमोस्ट आ गया। तो मैं अब ये जो कलर है इसको हटा देता हूँ, परफेक्ट। ये जो कलर है इसको मुझे ब्लैक ही चाहिए, ना कि वो चाहिए। सो हम क्या करेंगे यहाँ पे एंकर टैग, इसका जो कलर है बाय डिफ़ॉल्ट वो रहेगा ये, ठीक है। एंड जब भी ये काम करता हूँ मैं नेस्टेड यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। एंड आप चाहो तो आप भी ये कर सकते हो by the way. And ampersand ढूंढने में मेरा टाइम चला गया। हाँ, जब भी कोई अब इसको करेगा हवर, तो ये जो कलर है एंड टेक्स्ट डेकोरेशन में अंडरलाइन कर दूंगा, ये देखो, ठीक है, ये देखो मेरा काम हो गया। ऑलराइट, परफेक्ट। सी इतना तो हमने बना लिया, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। सो या गाइस हमारा इतना काम हो गया है। अब हमें इसको क्या करना है, रेस्पॉन्सिव बनाना है, ठीक है। फाइनली वो घड़ी आ गई है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, हमारे में थोड़ा सा स्पेस नहीं है इस जगह पे, सो गाइस उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं navbar ग्रिड पे आऊँगा, पैडिंग दूंगा ऊपर नीचे से तो नीचे बस ये आजू एंड बाजू से मुझे 32 पिक्सल का लगेगा। सो यह मेरा काम हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस जगह पे ना गैप है, वरना वो चिपक के आ रहे थे पहले। And even over here also we are getting a gap, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब जब हम मोबाइल वर्जन पे जाएंगे तो मुझे उसको हटा के ये आइकन दिखाना है। सो आइकन तो यहाँ पे है हमारे पास, ये रहा ना, मैं यहाँ पे सर्च किया एंड मैंने इसको गेट किया। देखो क्या करते हैं हम यहाँ पे, फर्स्ट टाइम कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो हैमबर्गर ऐसे करके, एंड यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन आते हैं, आपको बस इस पर क्लिक करना है। तो लेफ्ट साइड से ये पॉपअप आ जाता है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कोड ऑलरेडी ये लोग देते हैं, बोले इसको आप इंपोर्ट करो at the top and then इस पर्टिकुलर कंपोनेंट को आप यूज़ करो, ये आपका लोगो आ भी जाएगा वहाँ पे। तो इसको मैंने कॉपी की, राइट। सो मैं यहाँ पे आता हूँ, इस जगह पे थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, थोड़ी देर के लिए। मैंने टॉप पे रखा, मैं यहाँ पे जाऊँगा, इसको भी मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे नैप के बॉटम पे मैं चलूँगा एंड यहाँ पे मैं एक डिप देना चाहूँगा बाय the way इसको, एंड उसके अंदर इसको मैं रखना चाहूँगा, ठीक है। एंड इसको एक क्लास देना चाहूँगा हैम मेन्यू करके, ठीक है, क्योंकि ये मुझे डेस्कटॉप वर्जन में नहीं दिखाना है, but yes in our mobile version हम इसको डिस्प्ले, डिस्प्ले कराना है। एंड साथ ही साथ ये जो मेरा पर्टिकुलर पार्ट है यहाँ पे मुझे ऑन क्लिक का इवेंट तो रखना ही है, लेकिन आई हैव अ बटन, ठीक है, तो मैं बटन के अंदर रखूँगा एंड जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक तो उसके बेस पे हम गाइस देख लेंगे इसको, जो भी होगा, ठीक है। कोड चल रहा है या नहीं, या नहीं चलेगा because of this part. So फिलहाल एक काम करते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ऑन क्लिक है थोड़ी देर के लिए मैं साइड में रख देता हूँ एंड अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो this is our code. And देखो ये पता है नीचे क्यों आया, ये नीचे इसलिए क्योंकि हम यहाँ पे क्या यूज़ करें, ग्रिड यूज़ कर रहे हैं। जब आप ग्रिड यूज़ करते हो, हमने बोला भाई कि एक को 0.5 दो और एक को कंप्लीट 1 दे दो, तो ये दो तो हो गया। जब तीसरा है तो तीसरे वाले को भी वो वापस 0.5 देने की कोशिश कर रहा है, इसलिए वो नीचे आ गया। बट रियलिटी में होगा ये कि या तो मुझे ये दिखाओ एंड जब हम मोबाइल में जाएंगे तब इसको राइट साइड में दिखाओ एंड इसको मत दिखाओ, राइट। तो नाउ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से एकदम ध्यान लगा के आप देखिएगा, देखिए सो हम क्या करते हैं, ये जो मेरा नैब है ना, ये मेरा एक्चुअल वाला है जो मुझे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अब मैं कुछ क्लास नेम ऐड करने वाला हूँ, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ एंड वो क्लास नेम क्या होगा। सबसे पहले मैं ये इमेजिन कर रहा हूँ कि मेरे पास एक स्टेट वेरिएबल रहेगा जो या तो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा जब भी हम उस बटन पे क्लिक करेंगे। सो, सो, मेन्यू करके मैं इसको कर रहा हूँ, ठीक है। अगर ये ट्रू होता है, राइट, तब मुझे क्या करना है, मुझे मेरे मोबाइल का मेन्यू दिखाना है। सो, मेन्यू मोबाइल या मोबाइल मेन्यू कुछ भी आप लिख सकते हो, but let's go with mobile menu. And अगर ये नहीं है, अगर ये ट्रू नहीं है, then we can go with like menu वेबसाइट या मेन्यू वेब, मेन्यू वेब कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। अब ये जो शो मेन्यू है, अब मैं इसको गेट कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो कैसे, ये एक स्टेट वेरिएबल है obviously, const show menu comma set show menu will be equal to your use state, ऊपर हमने इसको इंपोर्ट कर ली, and for the time being इसको मैं फॉल्स वैल्यू दे रहा हूँ। So for the very first time मैंने ये बोल दिया कि हमारा ये शो मेन्यू की जो वैल्यू है वो फॉल्स है। इट मीन्स अगर ये फॉल्स है तो मुझे मेन्यू वेब वाला जो क्लास नेम है उसका स्टाइल अप्लाई करके देना, एंड अगर इसकी वैल्यू ट्रू होगी तो ये जो मोबाइल मेन्यू है उसका स्टाइल अप्लाई करके देना। एंड अब ये कब ट्रू होगा, ये कब फॉल्स होगा, ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा, हमारे इस पर्टिकुलर बटन के ऊपर, राइट। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑन क्लिक, जब भी कोई इस पे करेगा क्लिक तब मुझे एक फंक्शन को कॉल करना है। सो इट्स हैंडल, या तो मेन्यू लिख सकते थे, बटन टॉगल, ठीक है, कुछ ये हम कर देते हैं। कॉपी कर रहा हूँ, कंट्रोल एस सेव, टॉप पे मैं चलूँगा ओवर here, ठीक इसके नीचे कॉन्स्ट इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे मैंने चल दिया, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। एंड बस करना क्या है कि ये जो सेट सो मेन्यू है, जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा तो बस मुझे टॉगल कराना है। सो ये not operator and then show menu. So अगर वो फॉल्स है तो ट्रू, अगर वो ट्रू है तो फॉल्स, खत्म। इतना ही है रिएक्ट का काम, टू बी वेरी फ्रैंक, मैं अगर आपको अच्छे से बताऊं तो बस यही काम था रिएक्ट का कि एक स्टेट वेरिएबल चाहिए, जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक तो हमें टॉगल करना था true and then false, false and then true, उसके बेस पे वो कर दी। एंड उस, उसी स्टेट वेरिएबल के बेस पे ये जो दो क्लास नेम है वो हमने बना ली। अब पूरा खेल यहाँ पे सीएसएस का है। एंड आई गेस इतना सिंपल कोड अभी तक आपने कभी देखा नहीं होगा, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो फिलहाल यहाँ पे आपको कुछ भी डिफरेंसेस नहीं मिलेगा, बट अब आपको डिफरेंस मिलेगा। सबसे पहले, सबसे पहले तो ये कि हमें हमारा ये जो hamburger menu है ये कब दिखाना है, तब दिखाना है जब हम मोबाइल वर्जन में होंगे। इट मीन्स कि अगर हम वेब में हैं, राइट, सो हेडर कंटेनर ये नैप जो भी है, ठीक, मैं यहाँ पे आऊँगा, we have a ham menu, इसका जो मैं डिस्प्ले है मैं कर दूंगा नन। द मोमेंट ये मैं करता हूँ तो वापस सब बैक टू नॉर्मल, वापस मेरा बैक टू नॉर्मल। लेकिन अब वो मुझे कब दिखाना होगा, we need to use the media queries, right. Responsive बनाने के लिए तो हमें ये यूज़ करना ही पड़ता है। एंड आई थिंक यहाँ पे ये जो स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, but it's fine, media queries, ठीक है। ऑलराइट, ये कौन सा एक्सटेंशन था, if you want to know let me know in the comment section. आपको एट द रेट मीडिया लिखना पड़ेगा, स्क्रीन आता है, देन आपको लिखना है यहाँ पे एंड। अब यहाँ पे आप देखो दो तरीके से लोग काम करते हैं, इधर वो जाते हैं या तो मेन विड्थ की तरफ, या तो बहुत सभी लोग जाते हैं मैक्स विड्थ की तरफ। तो मैं जो हूँ ना मोस्टली बचपन से, नॉट बचपन से, मतलब जब से मैं कर रहा हूँ मैं मैक्स विड्थ के साथ ही खेलता हूँ। मतलब जब तक हम इस पर्टिकुलर पिक्सल तक पहुँच नहीं जाते तब तक, आई I mean mean, वही है बस, उसके नीचे या तो उस पिक्सल तक। मैंने बोला 998 पिक्सल, 998 या उसके नीचे अगर हम रहेंगे तब अब मुझे इसको क्या करना है, इसको मुझे डिस्प्ले को मुझे इनलाइन ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है, एंड साथ ही साथ कर्सर मैं इसका पॉइंटर कर दूंगा, ठीक है। By the way cursor pointer इसका नहीं करते हम, हम करते हैं हमारे बटन का, राइट। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a button and यहाँ पे आप कर्सर पॉइंटर कर सकते हो, मतलब थोड़ा सा अच्छा दिखेगा फील, ठीक है। तो इतना आपको पता चल गया एंड है ना। तो अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ध्यान देना जैसे ही मैं 980 में आऊँगा ना, देखो ओ my god nine, okay okay okay, so 998, ये देखो 998 में आते, ये देखो देखो ये हमें आ गया। लेकिन जब हम 998 में आएंगे ना या 990 पिक्सल में, तब इसको मुझे दिखाना है एंड इसको मुझे क्या करना है, हाइड करना है, इसका डिस्प्ले नन करना है। सो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो इसको हमारा जो large, if you remember we have a menu hyphen web, ठीक है, इसलिए मैंने अलग-अलग नाम दिया है यहाँ पे, menu mobile and then menu web. तो ये जो, uh, मेन्यू वेब है इसको अब मुझे डिस्प्ले नन कर देना है। इससे होगा ये कि अब ये कुछ इस तरीके से हो गया, राइट। ये देखो इसको पूरा डेटा मिला हुआ है, हैम मेन्यू को पूरा ये डेटा, देखो ना ब्लू स्क्रीन वहाँ पे दिख रहा है आपको, या ये देखो पूरा डेटा मिला है, बस मुझे इसको स्टार्ट में नहीं एंड में लेके जाना है। तो हम क्या करेंगे, हैम मेन्यू को, अ, align item, sorry not align, it's a justify content flex end. अगर ये नहीं होता है तो मेरे पास और भी तरीके हैं, नहीं हुआ तो फिर वो बच्चों वाला तरीका पे चलते, टेक्स्ट अलाइन एंड, एंड कर देते, ठीक है। टेक्स्ट अलाइन एंड था या क्या था यार, एक सेकेंड, या परफेक्ट राइट, यही था, मैं खुद कंफ्यूज हो गया एंड था कि क्या था वो, राइट। तो ये मेरा काम हो गया इतना। अब जब भी मैं इस पर क्लिक करूं, एक चीज़ नोटिस करना क्या होता है, ये जो मेन्यू वेब आपको दिख रहा है यहाँ पे देखिए, ये मेन्यू वेब है यहाँ पे, जैसे मैं क्लिक करूँगा ये मेन्यू मोबाइल हो गया एंड वो डेटा मुझे ऊपर दिख रहा है, एंड मैं जैसे क्लिक करूँगा ये मेन्यू वेब हो गया, मतलब ये मेरा काम कर रहा है। हाँ गाइस, मेरा ये काम हो गया। It just जब मैं इस पर क्लिक करके जब मुझे ये दिखता है, इसको मुझे ऐसा ना दिखा के मुझे इसको ऐसा दिखाना है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि पूरा का पूरा खेल अब यहाँ पे किसका है, सीएसएस का है, कि मुझे बॉटम पे इस तरीके से दिखाना है। देखो अब dot we have our menu, ठीक है, so we have a menu mobile. मैं यहाँ पे चलूँगा, मुझे एक के नीचे एक दिखाना है। So, uh, this time display, uh, flex तो था ही वो, लेकिन फ्लेक्स का जो डायरेक्शन है उसको मैं कॉलम कर दूंगा। सिर्फ इतना कर, करने से भी अब, uh, बाय the way ये काम तो किया नहीं इसने, बट, uh, एक सेकेंड, मेन्यू मोबाइल, ओ सॉरी मेन्यू मोबाइल से कुछ नहीं होगा, मेन्यू मोबाइल, मेन्यू मोबाइल के अंदर जो यूएल है उसको ना, क्योंकि यूएल के अंदर एलआई है, तो इतना अगर मैं कर दूंगा तो ये देखो ऐसा हो गया, ये देखो बाय द वे अब ये काम नहीं कर रहा, ठीक है, बट जो भी हो एक के नीचे <laughs> एक के नीचे एक आ गया, मेरा कहने का मतलब ये था, ठीक है, एक के नीचे एक आ गया एंड अलाइन आइटम सेंटर, तो ये अब क्या हो जाएगा, ये सेंटर भी हो जाएगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है ना इसको मुझे कंप्लीटली सेपरेट करना है एंड मुझे जस्ट इसके नीचे उसको इस तरीके से डिस्प्ले कराना है, ठीक है। अब वो देखो मैं कैसे करूँगा, ध्यान से देखना। डॉट मेन्यू मोबाइल, सबसे पहले मुझे उसको हटाना है, तो पोजीशन एब्सोल्यूट खत्म। द मोमेंट ये मैं कर दूंगा, ये देखो ये कुछ अलग हो गया। अब ये देखो, देखो देख रहे हो आप यहाँ पे इस, इस तरीके से आ रहा है, देखो मेरा काम हो रहा है ना, पोजीशन एब्सोल्यूट, ठीक है। अब पोजीशन एब्सोल्यूट हो गया तो टॉप में कर दूंगा टेन रैम, मतलब ऊपर से मुझे दस रैम छोड़ के दिखाओ, क्योंकि दस रैम तो ऑलरेडी मेरा ये खा रहा है, देखो मेरा काम हो चुका है, राइट, ये देखो मेरा काम हो गया। अगर मैं कॉन्टैक्ट पे क्लिक भी करता तो ये देखो मेरा काम कर रहा है, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल, आप चाहो तो मुझे फॉलो कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये मेरा काम तो कर रहा है। अब इसको मुझे क्या करना है, परफेक्ट दिखाना है, तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे लेफ्ट को तो मैं चलो जीरो ही रख देता हूँ। So background colour guys let's go with ये, ठीक है। इतना अगर मैं कर दूंगा तो ये देखो, एक सेकेंड हुआ नहीं ये कुछ, बैकग्राउंड कलर इसको all right, okay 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 guys, एक चीज़ यहाँ पे अब आपको विड्थ देना पड़ेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ये विड्थ अगर हंड्रेड परसेंट देते हो तब ये आपका परफेक्टली काम करेगा। ये देखो आपका काम कर भी रहा है, ये हो भी गया, देखो ना, ये देखो मेरा काम हो गया। आई I mean mean, आपने देखा कि कितनी ईजीली हम ये क्रिएट करें, वरना बहुत प्रॉब्लम था यहाँ पे। बट और भी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि I have my box shadow, ठीक है। द मोमेंट ये अगर मैं एंटर करता हूँ तो ये देखो कितना प्यारा दिख रहा है। अब मुझे यहाँ पे ऊपर से एंड नीचे से ना मुझे स्पेस चाहिए, ठीक है। सो इसके लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे चलूँगा, लगे तो यहीं चल दो, एम परसेंट जो एल आई है उसका जो फर्स्ट चाइल्ड है, ठीक है, एल आई का जो फर्स्ट चाइल्ड होगा उसको हम क्या करेंगे, ऊपर से मुझे वन पॉइंट टू रैम का गैप चाहिए एंड सेम एल आई का जो लास्ट चाइल्ड होगा वहाँ पे मुझे चाहिए होगा गाइस मार्जिन बॉटम, ठीक है, क्योंकि एकदम बॉटम पे मुझे स्पेस चाहिए होगा वन पॉइंट टू रैम का, इस तरीके से। बाय द वे यहाँ पे ये इस तरीके से आया, यहाँ पे क्यों नहीं आया पता नहीं, बट जो भी हो या परफेक्ट सी, ये देखो मुझे स्पेस आया ऊपर एंड नीचे थोड़ा सा स्पेस आ गया एंड मेरा काम हो गया ये, ये देखो ठीक है। अब अगर मैं यहाँ चलता हूँ तो ये इस तरीके से 980 में आते ये हो जाएगा, ये देखो। एंड अगर क्लिक करूँगा ये इस तरीके से है, ये परफेक्ट। एंड कॉन्टैक्ट पे जाऊँगा तो ये आपका काम भी कर रहा है। सो या दिस इज इट गाइस, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई रियली होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। कैसा लगा let me know in the comment section. मैंने कोशिश की वीडियो को एकदम सिंपल रखूं, करने के बहुत तरीके हैं यार, navbar बनाने के करोड़ों तरीके होंगे, बट मैंने जो ये तरीका आज अपनाया, मैंने सोचा कि कम से कम कोड में, लाइक हमने मोबाइल के लिए कोई डिफरेंट अलग सा कोड नहीं लिखा, बाय द वे जो कोड है वही है, सिंपल एक फंक्शन एंड पूरा खेल हमारा सीएसएस का। सीएसएस में भी ज़्यादा कोई नाटक नहीं की हमने, सिंपल सा ही रखा है। सो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. And finally सबके मन में navbar एक responsive navbar कास्ट में बना लेता वाला जो एक चीज़ रहती थी वो फाइनली आज मैंने आपको करके बता दी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। Source Code बिल्कुल फ्री है, बट स्टिल अगर आप मेरे एंटायर यूट्यूब वीडियो का Source Code चाहते हो इट्स ओनली टू फोर्टी नाइन रुपीज़, आप इसको चेकआउट कर सकते हो। एंड uh, बहुत जल्द अब आने वाला है, बहुत जल्द अब फाइनली हमारा जो मेगा प्रोजेक्ट वो आएगा तो आपको मज़ा आ जाएगा। एंड प्लेलिस्ट को चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बता चुका हूँ लाइक टारगेट है गाइस वन थाउजेंड लाइक का इफ यू वांट कि मैं टेलविंड सीएसएस की मदद से भी सेम responsive बना के बताऊँ navbar. कुछ भी डाउट हो कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं हूँ यहाँ पे आपकी मदद करने के लिए। सो गाइस सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.